हलो गाइज तो आप सब कैसे हैं तो गाइज आज किस वीडियो के अंदर हम किस टॉपिक पे बात करने वाले हैं आप लोगों ने टाइटल एंड थामनेल देखके आप लोगों को पता चल गया होगा लेकर एक सेकंड यह क्या है वो सुरी टाइटल पे तो कुछ है नहीं तो क क्या देखोगे तो आप लोगों ने थामनेल देखके आप लोगों को पता चल गया होगा कि हम किस टॉपिक भी बात करने वाले हैं तो जैसे कि आप अभी के टाइम पर देख रहे होंगे कि हमारे टाइटल पर कुछ भी नहीं है मेरा पूरा टाइटल ब्रैंक है टाइटल कोई भी वर्ड नहीं दिख रहा है तो गाइज इसी वीडियो के अंदर हम आप लोग को इसी टॉपिक पर बात करने वाले हैं कि आप यूटूब पे बिना टाइटल की वीडियो कैसे अपलोड कर पाओगे तो गाइज काफी लोग को पता होगा कि यूटूब पे नो टाइ टाइटल की वीडियोज अपलोड कर सकते हैं तो बिना टाइटल की वीडियोज अपलोड करने के लिए सबसे पहले आप लोग को क्या करना होगा कि सबसे पहले आप लोग को यूटूब पे कोई भी वीडियोज को अपलोड को अपलोड कर देना है तो आप लोग कोई भी व pencil के icon पर click करूंगा and यहाँ पर जो मेरा यह title है मैं इस title को यहाँ से हटा दूँगा पूरा तो मैं आप लोग को यहाँ पर दिखाता हूं तो guys मैं यहाँ पर पूरा title हटा चुका हूं आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं place internet title का option आ रहा है and guys मैं यहाँ पर जैसे save करता हूं save का option ही नहीं आ रहा बिना title का यदि आप मैं यहाँ पर कोई space देखके यहाँ पर वीडियो को save करता हूं तो guys आप लोग यहाँ पर नीचे देख सकते हैं यहाँ पर कुछ problems हो रहें जिसके करण यहाँ से video हमारी save ही नहीं हो रही तो अब आप लोग को किया करना है मैं आप लोग को बताता हूं तो सबसे पहले आप लोग को Chrome browser पर चले जाना है Chrome browser पर चले जाना है या भी किसी भी browser को आप लोग वहां पी open कर सकते हैं and वहां पी open करनускा बाद आप लोगो यहां पे search करना है empty character तो मैं यहाँ पे search कर लेता हूं empty character जैसे आप लोग यहाँ पे search करेंगे तो यहाँ पे फस्ट पे ही एक site आ जाएगी तो आप लोगो को इस website पे click कर देना है and यहां पर आने के बाद आप लोग को थोड़ा स्क्रोल डाउन करके आप लोग को नीचे साड़ जाना है एंड थोड़ा और नीचे एंड यहां पर आएंगे तो copy to clipboard का एक option मिल जाएगा फस्ट में ठोड तो आप लोग को simply इसको यहां से कर लेना है copy तो जैसे आप यहां पर click करेंगे तो यहां पर automatic copy हो जाएगा एंड इसके बाद आप लोग को यहां पर क्या करना है कि आप लोग को फिर से byt studio पर चले जाना है byt studio पर आनक बाद जो आप लोग ने होँआ पर copy किया है उसी आप लोग को यहां पर simply कर देना है paste and paste करनी बाद आप लोग को यहाँ पे save पे क्लिक कर देना है तो मैं यहाँ पे save करता हूँ and guys मैं आप लोग को live रूप यहाँ पे दिखाता हूँ तो आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं तो guys देखे हमारी वीडियो यहाँ पे हो चुकी है post तो guys आप लोग यहाँ पे देख पा रहे हो कि मेरी बिनाइट टाइटल की वीडियो यहाँ पे post हो चुकी है तो guys इस ट्रिक की सहता से आप लोग बिनाइट टाइटल की वीडियो यूटूब पे upload कर सकते हैं तो guys यह कि छोटी सी नौरवन वीडियो थी तो मैं सोचा क्यों ना मैं कुछ आप लोग को भी knowledge दे दिता हूं तो कापी लोग को पता ना रहा होगा तो आप लोग को सायद पता चल गया होगा तो I hope guys आप लोग को इवीडियो अच्छे लिगी होगी तो guys मिलते हम किसी दूसी वडियो पे तब तक के लिए जैहिंद बंदेवातरम